जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी जीमेल आईडी का पासवर्ड अगर भूल गए हैं तो अपने इसी डिवाइस के माध्यम से ढूंढ सकते हैं या उसे पता कर सकते हैं कि वो क्या है। कई बार क्या होता है ना कि आपको अपनी ईमेल आईडी को कहीं लॉगिन करना होता है और आप पासवर्ड को भूल जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आज इस video के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन से ही अपने जीमेल आईडी के पासवर्ड को कैसे पता कर सकते हैं जो कि इसमें लॉगिन होगी। ठीक है, तो इसके लिए आपको बस सिंपल से दो स्टेप्स फॉलो करने हैं। अगर आपका पहले स्टेप से काम नहीं होता है तो आपको दूसरा स्टेप फॉलो करना है, इसलिए video को पूरा देखिएगा। मैं आपको यहाँ पर एक एक इन्फॉर्मेशन बिल्कुल क्लियर देने वाला हूँ। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। video पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर करके जाइएगा। दोस्तों इसके लिए आपको सिंपल से क्या करना है, सबसे पहले अपनी अपने अपना जो आपका फ़ोन है ना, उस फ़ोन में एक सेटिंग आती है, सेटिंग पर चले जाना है। ठीक है, सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे नीचे की तरफ एक सेटिंग दिखेगी गूगल की, तो इस गूगल वाली सेटिंग पर चले जाना है। ठीक है, ये चाहे फ़ोन पुराना हो या नया हो, सबके फ़ोन में अवेलेबल होता है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है, तो आपको यहाँ पर ऑल सर्विसेज पर क्लिक कर देना है। ऑल सर्विसेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन आपको दिखेगा ऑटो फिल का। ऑटो फिल के बाद यहाँ एक ऑप्शन आपको दिखेगा ऑटो फिल विथ गूगल का, इस पर आपको चले जाना है। इस पर जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों एक आपको ऑप्शन दिखेगा गूगल पासवर्ड मैनेजर, इस पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जितने भी जीमेल होंगे आपके वो सारे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। आप बारी बारी से उन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करके जिस भी जीमेल का, अभी तो यहाँ पर मान लीजिए मैंने एक ही से सेलेक्ट कर रखा है, मान लीजिए एक है हमारे फ़ोन में। आपके फ़ोन में आपको जिस भी जीमेल का चाहिए होगा आपको सिंपल से यहाँ क्लिक करके यहाँ क्लिक करके वो जीमेल सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद आप दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा गूगल डॉट कॉम, उस पर क्लिक करके पासवर्ड को देखना है। इसके लिए सिंपल से आपको यहाँ पैटर्न डालना है। चलिए मैं यहाँ से पैटर्न डाल लेता हूँ। पैटर्न डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपकी ईमेल आईडी लिखी हुई है और नीचे दोस्तों आपका जो पासवर्ड है, यहाँ पर आंख वाले निशान पर क्लिक करके आप आसानी से इसका पासवर्ड देख सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा आपका पहला स्टेप जिससे आप अपना पासवर्ड देख सकते हैं। इसके अलावा दूसरा स्टेप क्या है, चलिए वो भी मैं आपको बता दूं। तो दोस्तों दूसरे स्टेप्स के लिए आपको चले जाना है अपने गूगल क्रोम पर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा पासवर्ड मैनेजर का। ठीक है, इसके अलावा आप यहाँ से उस जीमेल को सेलेक्ट कर सकते हैं जिस भी जीमेल का आपको पासवर्ड देखना है। इसके बाद बैक आना है, बैक आने के बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखेगा पासवर्ड मैनेजर का, इस पर आपको चले जाना है। और जैसे आप पासवर्ड मैनेजर पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो भी आपका पासवर्ड है वो आपको यहाँ से सिंपल से दिख जाएगा। बस सिंपल से यहाँ से आप इसे कॉपी कर लीजिएगा और जहाँ भी लॉगिन करना है वहाँ पर जाकर के पेस्ट कर दीजिएगा। तो दोस्तों I hope आपको video में बताया हुआ प्रोसेस समझ में आया होगा।
इसके अलावा अगर और भी किसी तरीके की कोई इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आपका जो पासवर्ड मैनेजर है वहाँ पर आपका पासवर्ड नहीं सेव है, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम आपके लिए एक वीडियो लेकर के आएंगे जिसमें दोस्तों आप जो है गूगल पासवर्ड मैनेजर में पासवर्ड सेव भी कर सकते हैं फॉर द फ्यूचर. ठीक है, तो दोस्तों I hope video आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करके जाइएगा, चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके जाइएगा और इन्फॉर्मेशन अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।